Ministry of Civil Aviation ने सिख चात्रियों को विबान जात्रा पर बड़ी रात दी है और अब वह किरपान के साथ सफर कर सकेंगे इसके लिए नागरिक उडियों मंताले की तरफ से दीशा निर्दिश जारी किये गए हैं मंताले की तरफ से जारी दीशा निर्दिशों में किरपान के बलेट के लंबाई 15.24 cm से अधिक नहीं होनी चाहिए साथी करपान की कुल लंबाई 22.86 cm से जाद भी नहीं होनी चाहिए मंताले ने कहा कि सिख जात्रियों को यह है पर्मिशन केवल घरेलू टर्बिनों से संचालित होने वाले भारतिय विमानों में जात्रा करने के लिए ही मिली है वहीं भाजपा नेता मंजिंदर सिर्सा ने भी इस रात पर ट्वीट किया है उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा सिख जात्रियों और करिमियों को ड्यूटी के दुरान हवाई सफर में किरपान ले जाने की पाबंदी हटा दी है सिख कर्मिय और जात्री अब किरपान को भारतिय एरपोर्ट पर ले जा सकते हैं उन्होंनों इसके लिए पीम नरेंद मोधी और केंदे नागरिक उडियन मंतरी जोती रादित्य सिंधिया को तुरंद कार्यवाली के लिए धन्यवाद भी दिया है कुछ दिन पहले शिरोमणी गुर्दवार परमंदर कमेटी के अधर्ष हरजिंदर सिंध धामी ने भारत के एरपोर्ट पर काम करने वाले सिख करमचारियों को करपान पहनने पर पाबंदी लगाने का सक्त नोटिस लिया था उन्होंने कहा था कि भार सरकार की तरोस से हाली में जारी किये गए नोटिफिकेशन में सिख करमचारियों को एरपोर्ट के अंदर करपान पहन कर जाने से रोका है जो कि सिख पंद के लिए धक्यशाही है सरकार के फैसले की हुई थी निंदा सिख जात्रू के करपान के इस्तमाल पर रोक लगाने के फैसले पर एड़ोकेट धामी ने भारस सरकार के नागरिक उडिन मंत्री को पत्र भी भेजा था इस पत्र में सरकार के नोटिफिकेशन की सख शब्दों में निंदा करते हुए एतलाच जटाया था उन्होंने कहा था कि यह फैसला तुनंत वापस लिया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि यह अपने ही देश में सिखों की धार्मिक आजादी पर बड़ा हमला है इसे किसी भी कीमत पर लागू नहीं होने दिया जाएगा अमरिसर विकास मंच के सरंग्षक कुलवन सिंग अंकी ने भी सरकार के फैसले का विरोज जदाया था उन्होंने कहा कि सामप्रदाइक सर्दाव और सिखों की इस पतंदर्ता बनाये रखने के लिए इस फैसले को वापस लेना जरूरी है उन्होंने कहा कि यह अनुशित 25 के तैद भारत के समविदान द्वारा परतान गिये गए अधिकारों का उलंगन है जो एक अमरित धारी सिख को अपने धार्मिक आवश्कताओं के रूप में करपान ले जाने की अनुमती देता है हमारी संस्ता नागरिक उडियन मंत्री और केंदे घ्रह मंत्री से मांग करते है कि फैसले को तुरंद वापस लिया जाए ताकि एरपोर्ट के किसी भी करमचारी के साथ भेहतबाव ना हो ऐसे और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक शेयर चैनल को स्पस्क्राइब जरूर करें धन्यावाद